हलो वेलक्म टू स्टूडूंस सक्सेस क्लासे सडाउट अवए का नाइंबर का डशी यह डउट है कृस्ट जो मरे हुई जीव जानवर है या फिर पेट पवोते उनके बचे वह आउशेस वह आउशेस जिन्दा तो नहीं रहेंगे है ना लेकिन उनका निशान या फिर इंप्रिंट या बॉड़ी का जो आउशेस है वह आपको कहीं कहीं जब खुदाई होगी जब कहीं कहीं एक्सकेवेशन होता है तो वह उसके चिन मिलते हैं चरह देखते हैं कि फॉ फॉसिल्स फॉसिल्स और रिमेंस एक ऐसे रिमेंस मतब बचा हुआ भाग ठीक है बचा हुआ और इंप्रेशन या फिर वह इंप्रेशन होगा क्या होगा इंप्रेशन क्या होगा इंप्रेशन बचा हुआ भाग या फिर कोई इंप्रेशन होगा जो डैड अनिमल्स का जैसे कि मैं बता दू कि एक मेरे टैब में मैंने एक विजुल रखा है तो यह विजुल देख लेते हैं कि आपको दिख रहा है कि यह जिन्दा नहीं है यह जिन्दा नहीं है तो आपको क्या दिख रहा है है इसके लेग्स है ना फोर लेग्स और इसके पूंच भी है इसका मत तो यह निकला कि पहले की जगाने में या फिर बहुत सालों पहले जो टर्टल होते थे उनके पूछ भी हुआ करती थी यह एक्चली पत्थर के नीचे दबे रह जाते हैं तो उनके इंप्रिंट पत्थर वे उपर बन जाते हैं यानि निशान या चिन्ह उनके सरीर का बन जात 두 сейчас इसी को हम आवशयस वोते हैं इसी को हम फासिल वोते हैं और इसे कई टेंपरेचर या फिर एक्सक्रीम प्रेशर की वज़यसे क्या होता है हां प्रेचर और प्रेशर की वज़यसे इनके बॉड़ीं के आंदर जो तेल होता है वो रिस्क अर्थ के नीचे चलादा है वही उसी को हम क्या बोलते है, fossil fuels भी बोलते है, जैसे petrol, diesel, यह सब हम निकालते हैं नए अर्थ की नीचे से, तыхlier ओसे सब क्या है fossil fuels ही है, कोल्स भी क्या है, पेड़-पूढ़र के दबने से बना है, तो पेड़-पूढर के दबने से जो बना है, वो भी क्या fossil fuel में ही आएगा चलो आगे definition समझ में आगया कि fossils remains होते है बचा-खुचा part होता है या फिर कोई impression है ना कोई chin होता है किसका dead animals या फिर plants का होता है जो कभी past में जिंदा हुआ करते थे ठीक है अब वो नहीं है usually, normally होता क्या है when organisms, जो जीव है organisms, जब मरते हैं, तो their bodies are decomposed, उनके bodies decomposed होते हैं जो उनके body में जो muscles होते हैं मांस होते हैं, है ना muscular part, वो decomposed होते हैं सडगल जाते हैं, कीड़े मकुड़े खालते हैं and lost, however भले ही, अगर the body or some of its parts अगर उसके कुछ हिससे या फिर सरीक के कुछ हिससे, अगर बच जाए है ना, its parts remain in environment, अगर उसका parts जो remain, बचा हुआ अगर environment में है, कहीं earth के नीचे दबा हुआ है, ठीक है that does not decompose completely, जो पूरी तरह से decompose नहीं होता है, जैसे हट्डी वाला section हट्डी वाला part क्या है, जैसे decompose, अर्थ में या मिल्टी में नहीं होता है, तो ये earth में क्या होता है, एक तरीके से ऐसा जगा fit हो जाता है जहां पो सालों साल कई साल तक वैसे का वैसे पड़े रहता है, और उसका चिन कहां पर पत्थर पे या फिर earth के नीचे बन जाता है, ठीक है decompose completely, पूरी तरह से वो decompose नहीं होता है, हां, muscular part decompose, लेकिन हड़ी वाला part नहीं होता है, the body or its parts will eventually, eventually मतला आखिरकार, be preserved under the earth, earth के नीचे वो preserve हो जाता है, and or alternately leave the impression, या फिर क्या हो सकता है या फिर उसका impression impression दिखेगा अगर हटी भी गल गई है, हडडी भी खतम हो गई है, तो उसका impression जरूर दिखेगा, जैसे ये मैंने बदा रहे, अगर हडडी है, तो हडडी तो मिलेगा है, ही मिलेगा, अगर हडडी नहीं बची, तो उसका impression जरूर मिलेगा, मतलम इंप्रेशन अतलब कि उसका छाप जरूर मिरेगा ठीक है अगर कोई मरा हुआ इंसेक्ट है खीड़े मकोड़े भी तो उनकी बॉड़ी भी पूरी तरसे क्या होती है डिकंपोज नहीं होती है उनकी कुछ हिस्से जो कड़क होते हैं जो जती अगर एक डेड़ इंसेक्ट कीड़े मकोड़े अगर मड़ में पकड़े गए मड़ में उनकी डेथ हो गई तो इट विल नाट डिकंपोज क्विकली तुरंत तो डिकंपोज पूरी तरसे होगा नहीं और अखिर कार मड़ क्या होगा सूख जाएगा and retain the impression on the body parts और उसके body parts का impression उस मिट्टी में छप जाएगा of the insect ठीक है चलो इसमें कुछ इग्जांपल ही पूछाए कि कुछ इग्जांपल बता दो कुछ इग्जांपल बता दो कि fossil के नाम बता दो ammonite कभी कोई question पूछता है एक माग का ammonite है क्या तो invertebrate fossil है invertebrate का उसके जो ready की हटी है जो backbone है पूरी तरह से now visible हो या फिर आंशिक रूप से या फिर partially visible हो ठीक है या फिर नहीं दिखते हो ठीक है vertebrate बोलेंगो तो जिसकी हटी backbone अच्छी तरह से develop हो ठीक है अब trilobite trilobite यही एक fossil है यह भी invertebrate fossil है तो दो invertebrate fossil का नाम याद अकना ammonite and trilobite और nitea k-n-i-g-h-t-i nitea यह एक मचली का fossil है यह ऐसा fossil है जो एक मचली से बिलॉंग करता है तो मचली का fossil nitea है या रहना नाम याद अकना raja saurus raja saurus जो है यह dinosaur का dinosaur का क्या है fossil है यह उसके इसकल खोपड़ी का fossil है खोपड़ी का खोपड़ी वाले हिस्से का यह fossil है उसकी खोपड़ी का हिस्सा कहीं पर खुदाई होने पर मिला है तो raja saurus क्या है यह एक skull है किसका dinosaur का यह fossil है ठीक है तो वीडियो आपको कैसा लगा यह question का answer कैसा लगा तो अगर आपको समझ में आ तो do like the video अगर अब तक subscribe भीए के तो subscribe करो फटा फाट और share करो जितने लोग को भी जरूरत है that is all thank you bye bye